हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारा इस लेक्चर नंबर थर्टीन में। तो आखिर हम देखते देखते लेक्चर नंबर थर्टीन पे पहुंच गए हैं और कल भी मैं दो तीन लेक्चर लेके आऊँगा। तो हम जैसा कि आपको टारगेट दिए हैं उससे बहुत पहले ही आपको ये लेक्चर ख़त्म कर देंगे। तो आइए फिर ये भी आज का जो हमारा लेक्चर है दोस्तों, वो थर्टीन नंबर जो लेक्चर है ये भी हम आपके regional institute of education R I E से ही लेके आए हैं, जो एन सी आर टी का स्कूल है। और पहला जो मैं वन टू टेन तक का क्वेश्चंस करा था वो लगभग बेसिक क्वेश्चंस था। इसके बाद इलेवन ट्वेल्व थर्टीन जो हम कर रहे हैं वो थोड़ा स्टैंडर्ड क्वेश्चंस है। तो बेसिक और स्टैंडर्ड जब आप कंपेयर करके एग्ज़ाम में जाइएगा, मतलब इतना आप समझ के जाइएगा तो आपसे क्वेश्चंस बनना चाहिए, हम यही उम्मीद करते हैं। तो आइए हम लोग बिना आज की चर्चा को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये क्वेश्चंस का थोड़ा सा प्रिंटिंग आप ध्यान ध्यान दीजिएगा, तो थोड़ा ये आप ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहला आज हमारा क्वेश्चंस है कि कक्षा में पढ़ाते समय, है ना, कक्षा में पढ़ाते समय आ, आप विद्यार्थियों के निम्नलिखित में से किस पक्षों पर जोड़ देंगे? तो वैदिक विकास पे, ठीक है, संवेगात्मक विकास पे, सामाजिक विकास पे और सर्वांगीण विकास पे। तो आपको इतना करके समझ में आ रहा होगा कि जब हम ऑल अराउंड डेवलपमेंट करेंगे तो उसमें ऊपर वाला तीनों क्या हो जाएगा, समाहित हो जाएगा, यानी कि वो सारा इसमें आ जाएगा। तो बच्चों को हम लोग ऑल अराउंड डेवलपमेंट पे क्या करेंगे, जोड़ देंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों twenty two number, twenty two number कह रहा है कि अंतर्वैदिक यानी कि इंट्रा पर्सनल। अच्छा, दो बात आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। देखिए एक है यहाँ पे इंटरपर्सनल और एक आगे के टॉपिक में है इंट्रा पर्सनल, तो दोनों हम यहीं पे बात कर देते हैं। एक है इंटरपर्सनल और एक है इंट्रा पर्सनल। तो इंट्रा पर्सनल का मतलब सेल्फ असेसमेंट होगा, जो अपने आप से बात करके देखा जाए उसको इंट्रा पर्सनल बोलेंगे। और इंटरपर्सनल मतलब ये ग्रुप से रिलेटेड हो गया है ना, जो ग्रुप में दो तीन लोग, दो लोग मिनिमम मिलके हम लोग बातचीत करेंगे तो इंटरपर्सनल हो गया। और इंट्रापर्सनल का मतलब सेल्फ असेसमेंट हो गया। तो आइए हम लोग इसके पहले वाला क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इस क्वेश्चन में बात कर रहा है इंट्रापर्सनल, तो मतलब हमको समझ में आना है कि यहाँ पे सेल्फ असेसमेंट की बात होगी। तो कह रहा है कि दूसरों के साथ एक परियोजना पे कार्य करना, तो ये तो हुआ नहीं। अकेले ही परियोजना पे कार्य करना, तो हाँ ये सही है, इंट्रापर्सनल का मतलब ही यही होता है। बाकी आगे वाला ऑप्शन क्या संयोग, इससे भी कोई मतलब नहीं है, इससे भी कोई मतलब नहीं है। आपको इंट्रा और इंटर में डिफ्रेंसिएशन याद रखना पड़ेगा। इसके बाद इस क्वेश्चन में दोस्तों कह रहा है कि which of the following is the most effective influence group. तो ग्रुप का जैसे ही बात करा तो हम लोग इंटर स्किल पे बात करेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है, इंटरपर्सनल स्किल। तो थोड़ा सा इंत, इंटर ये हिंदी में भी आप देख के रखिएगा, अंतर्वैदिक और अंतरा वैद्युतिक कौशल, ठीक है, व्यक्तित्व जो भी उसका उच्चारण होता है, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा हमारा हो नहीं पा रहा है, तो आप इसको ध्यान से देख लीजिएगा और ये आप कॉपी पे नोट ही कर लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट वन है right to education is a act, article, bill और अमेंडमेंट। तो राइट टू एजुकेशन क्या एक अधिनियम है, एक्ट है। तो आप पॉलिटी में जो लोग डेप्थ में पढ़े होंगे उनको पता होगा एक्ट कब बनता है, आर्टिकल कब होता है, बिल कब होता है और उसको अमेंडमेंट कब हम बोलते हैं। तो ये सारा पॉलिटी का कंसेप्ट है। लेकिन राइट टू एजुकेशन क्या है, एक्ट है जो 2009 में क्या हुआ था, पास आउट हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों कि integrated teacher education programme were first offered by. Integrated teacher programme का मतलब समझिए, जैसे कि अभी नालंदा ओपन ईयर का फोर ईयर का प्रोग्राम आ रहा है जिसमें आपको बीएससी बीएड करवाएगा, बीए बीएड करवाएगा, तो इसी को इंटीग्रेटेड प्रोग्राम बोलते हैं, इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम। और ये दोस्तों सबसे पहले जो स्टार्ट करा गया था वो एनसीईआरटी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? एनसीईआरटी के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो 25 का जो आपका आंसर हो जाएगा वो एनसीईआरटी हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट वन है हमारा कि national education day is observe on eleventh November eleven. तो ये किसके जन्म दिवस पे मनाया जाता है? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस पे मनाया जाता था। ये क्वेश्चन हम सुबह में सवाले में भी शायद करे थे। इसके बाद ये भी एक रिपीट रिपीटेड क्वेश्चन है जिसको हम लोग बार बार कर रहे हैं कि जवाहर नवोदय विद्यालय जो है, जवाहर नवोदय विद्यालय, तो ये ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों से रिलेटेड है। तो ये भी क्वेश्चन हम लोग बार बार कर रहे हैं, तो ये रिपीट हो जा रहा है, तो इसमें हम उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए रिपीट हो रहा है। फुल फॉर्म ऑफ एनसीटीई है ना, तो एनसीटीई का फुल फॉर्म हमको पता करना है। तो एनसीटीई का फुल फॉर्म होता है national council for teacher education, है ना, N C N C T E. तो इसका आप याद रखिएगा, ये फुल फॉर्म आपसे पूछ सकता है, क्योंकि जो टीचर एजुकेशन वाला कॉलेज होता है उसकी मान्यता जो देती है एनसीटी ही देती है। नेक्स्ट वन है ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन दोस्तों कि a teacher how will you assess the performance of visually challenged child. अच्छा, विजुअली चैलेंज का मतलब एक दृष्टिबाधित बच्चा है, तो इसके लिए हम लोग ब्रेल लिपि पढ़े हैं, तो ये तो हम आपको ऐसे ही बता दिए। तो आइए ऑप्शन देखते हैं। एक विशेष अध्यापक की नियुक्ति के लिए प्रबंधन से कहूँगा, है ना, एक मान लीजिए हमारे लिए ब्रेल ये आ जाएगा। सभी मूल्यांकन में किसी निचली कक्षा के विद्यार्थियों की सहायता के लिए कहूँगा। जो कुछ ब्रेल लिपि में बच्चे ने लिखा हो उसे पढ़ने के लिए कहूँगा। सभी मूल्यांकन से बच्चों को छूट देने के लिए स्कूल प्रबंधन से निवेदन करूँगा। तो इसमें जो जब ब्रेल लिपि का इसमें डिस्कशन हो ही गया तो आंसर क्या होगा, ये होगा कि ब्रेल लिपि में वो जो लिखा है उसे हम पढ़ने के लिए कहूँगा, इससे उसका असेसमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट वन है दोस्तों कि एसेंशियल क्वालिटीज़ ऑफ टीचर, तो teacher essential quality of teacher sorry नहीं लीडर, लीडर का एसेंशियल क्वालिटी क्या होना चाहिए? तो सबसे पहला क्या होना चाहिए? वर्चस्ववादी और कठोरता होना चाहिए, दृढ़ता एवं निर्णय क्षमता रखने वाला होना चाहिए, स्नेह एवं ध्यान रखने वाला होना चाहिए और धैर्यवान होना चाहिए। तो आपको देख के दोस्तों पता ही चल रहा होगा ऑप्शन कि उसको क्या होना चाहिए, दृढ़ता एवं कठोर क्षमता वाला होना चाहिए। तो इसका आंसर नंबर दो सही होगा। नेक्स्ट वन है कि accelerated programme are provided for, है ना। तो ये क्लास में एसेलरेटेड प्रोग्राम भी चलाया जाता है, तो उसके लिए जो बच्चे क्या है प्रतिभावान है, है ना। तो इसका आंसर थर्ड नंबर होगा। ये ऑप्शन आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए कि एक होता है कौन सा क्लास चलाया जाता है, जो कल हम बात कर रहे थे रिमेडियल क्लासेस। रिमेडियल क्लासेस उन बच्चों के लिए चलाया जाता है जो कि क्या होता है, जो मीडियम लर्नर से बहुत कम होते हैं, और एसेलरेटेड प्रोग्राम उन बच्चों के लिए चलाया जाता है क्लास में जो मीडियम से थोड़ा ज़्यादा ये होते हैं। ये सब आपको प्रैक्टिकल से नॉलेज आएगा, तो आगे चलिएगा तो फिर आपको और ज़्यादा डेप्थ में पता चलेगा। कह रहा है एक विषय को प्रभावी ढंग से सीखने के लिए इनमें से कौन सा तरीका वांछनीय होना चाहिए। तो देखिए क्वेश्चंस, ये भी क्वेश्चंस रिपीटेड है, लेकिन इसका ऑप्शन क्या है, अलग टाइप का है। कह रहा है कि विषय सामग्री को सॉरी यहाँ पे वांछनीय नहीं कह दिया है। तो ये देखिए हम अभी मिस्टेक कर रहे थे, तो आपको निगेटिव सेंस वाला क्वेश्चंस याद रखना है। तो हम ऑप्शन जब फर्स्ट पढ़े तब हमको डाउट लगा माइंड में, तो फिर से हम ऑप्शन पढ़े, क्वेश्चंस पढ़े। तो कह रहा है कि कौन सा वांछनीय नहीं है। तो पहला विषय सामग्री को स्मरण करना पहला दे रहा है, दूसरा आलोच आलोचनात्मक सोच है ना, क्रिटिकल थिंकिंग, तो चलो सोच रहा है। विषय ज्ञान की अंत स्थितियों को लागू करना और विषय वस्तु को शास्त्र शास्त्र बनाना। तो प्रभावी ढंग से सीखने का ये जो है रटने वाला जो तरीका है वो सबसे क्या है, गंदा तरीका है। तो इसका आंसर यही दिया हुआ है कि विषय सामग्री को स्मरण करना जो है वो सबसे अच्छा तरीका, वांछनीय तरीका नहीं है। नेक्स्ट वन है सक्रिय रूप से सीखने की विधि को क्या मतलब सक्रिय रूप से सीखने की विधि एंड एक्टिव लर्निंग मेथड। अच्छा ये सब में सबसे एक्टिव लर्निंग मेथड कौन है? सुनना, पढ़ना, अवलोकन करना और गह, गहन विचार और मंथन करना। तो इसका जो आंसर सही है ये सबसे अच्छा सीखने का तरीका जो है उस पर आप गहन विचार कीजिए, मंथन कीजिए, चिंतन कीजिए, तो आप अच्छे से सीख पाइएगा। नेक्स्ट वन है who can be consider as a resourceful teacher. अच्छा यानी कि हम किसे संसाधनशील अध्यापक कह सकते हैं। पहला, सीखने वाले की विविध आवश्यकताओं को पूरा करने वाला, यानी कि जो सीखना चाहता है उसको अच्छे से हम उसकी आवश्यकता को पूरा करें। सृज सृजनशील अध्यापक दूसरा में है। तीसरा में है कि विषय पर प्रभुत्व रखने वाला अध्यापक, और चौथा में है स्थानीय संसाधनों पर पर आधारित परियोजना देने वाला पर ये है। थोड़ा इसका इंग्लिश में हम पढ़ लेते हैं कि one who creates the difference differential need of learners, a creative teacher, one who has mastery over the content, one who. तो इसका आंसर जो होगा दो होगा दोस्तों। ऐसे हम एक बार रुकिए मिला लेते हैं थोड़ा सा आंसर।
तो थर्टी फोर यस, तो थर्टी फोर का आंसर सेकेंड ही होगा। यस, हम I am right. Thirty four का आंसर जो सेकेंड होगा, ठीक है, जो क्या हो, सृजनशील अध्यापक हो, क्रिएटिव लर्नर हो, ठीक है। तो जो क्रिएटिव लर्नर और क्रिएटिव टीचर दोनों का कंसेप्ट आप पढ़े ही हैं, तो इसका आंसर दो नंबर होगा थर्टी फोर का। नेक्स्ट वन है थर्टी फाइव दोस्तों, थर्टी फाइव में कह रहा है कि एक छात्र को टेस्ट में मतलब कम मार्क्स प्रदर्शन करता है, कम मार्क्स का प्रदर्शन करता है और, और परिचर्चा में भाग लेना छोड़ देती है, यानी कि कोई छात्रा है वो अच्छा मार्क्स नहीं लाती और कोई भी क्लास के परिचर्चा में भाग लेना छोड़ देती है, तो अध्यापक के रूप में आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? उसके असफलता के लिए उसके जिम्मेदार ठहराएंगे, उसके माता पिता के लिए ट्यूशन के लिए कहेंगे। तो देखिए ये तो जनरली टीचर ऐसा कर ही देते हैं, लेकिन ये भाषा लैंग्वेज के हिसाब से सही नहीं है। तो ये उसके बाद उस बालिका को उसके कार्य प्रदर्शन पर चर्चा करूंगा। इसके बाद नेक्स्ट वन जो कह रहा है, हाँ, बालिका से कहूँगा कि इस पर अधिक चिंतित करने की आवश्यकता नहीं है। तो इसका जो आंसर नंबर है तीन है कि उस बालिका से उसके कार्य प्रदर्शन पर चर्चा मैं करूँगा कि आखिर उसका ये गलत परफॉर्मेंस कैसे हुआ, उस पर हम ध्यान देंगे और उससे चर्चा करके कारण पता लगाने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट वन है दोस्तों, कह रहा है कि विद्यार्थी में समझ के साथ पाठन एक महत्वपूर्ण कौशल है, ठीक है, जिसका विकास करने की आवश्यकता है। ऐसे पाठन कौशल विकास करने के लिए इनमें से कौन सा विधि सही है? अच्छा हाँ, टीचिंग एंड लर्निंग मेथड में मतलब उसमें हम कैसे विकास कर सकते हैं, इसके बारे में बात कर रहा है। पूरी कक्षा से किसी अनुच्छेद को मुखर वाचन के लिए कहना, एक विद्यार्थी को मुखर वाचन के लिए को सुनने के लिए कहना, पूरी कक्षा से विभिन्न अनुच्छेदों का मौन पाठक करने के लिए कहना, यानी कि मन में पढ़ने के लिए कहना और उस पर क्वेश्चन पूछना। और चौथा कह रहा है किसी अनुच्छेद को विभाजित करके एक एक विद्यार्थियों को वाचन करने के लिए कहना। तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है आपका दोस्तों, कि कोई मान लो एक सेक्शन होगा इतना बड़ा, तो हम बोलेंगे इतना नंबर ए विद्यार्थी पढ़ेगा, इतना बी पढ़ेगा, इतना सी पढ़ेगा, इतना डी पढ़ेगा, तो उससे सारे लोग का इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगा और हम यही आखिर चाहते ही थे। थर्टी सेवन जो दोस्तों है, थर्टी सेवन कह रहा है कि अध्यापक होने के नाते आपकी कक्षा का वांछनीय ध्येय क्या होना चाहिए, है ना, एंटी आपका डिजायरेबल गोल क्या होना चाहिए। अनुशासन बनाए रखना, पूर्ण उपस्थिति बनाए रखना, विद्यार्थियों अध्यापक के बीच प्रभावी संवाद का वातावरण तैयार करना, उच्च उपलब्धि सुनिश्चित करना। तो देखिए ये तो कोई ध्येय नहीं हुआ, चलिए मान लेते हैं। तो ये अगर आप फुलफिल कीजिएगा थर्ड नंबर, तो एक दो और चार अपने आप क्या हो जाएगा, फुलफिल होने लगेगा। यानी कि विद्यार्थी और अध्यापक के बीच प्रभावी संवाद का वातावरण तैयार करना। आप अच्छे से पढ़ाइएगा तो आपके क्लास में अपने आप अटेंडेंस बढ़ जाएगा, ठीक है, पूर्ण उपस्थिति, अनुशासन आपके क्लास में अपने आप रहेगा। और जब आप सही से सब वर्क कर रहे हैं तो आपके क्लास का उपलब्धि भी क्या रहेगा, उच्च रहेगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन है कि इनमें से कौन सा कारक अध्यापक को सबसे कम प्रभावित करता है। तो पहला यानी कि सारा जो कारक दिया हुआ है वो प्रभावित करने वाला ही दिया हुआ है, लेकिन सबसे कम कौन सा कारक प्रभावित करता है? तो टीचर नॉलेज ये भी प्रभावित करता है, क्लासरूम एक्टिविटीज़ ये भी प्रभावित करता है, सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड यानी कि सामाजिक और आर्थिक परिवेश, अध्यापक और विद्यार्थी का अनुभव द्वारा सीखना। तो ये चारों ऑप्शन में ये ऑप्शन ज़्यादा सही है। ये ये तो प्रभावित करेगा लेकिन बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं करेगा, ठीक है। तो इसमें वही पूछ रहा था कि कौन सा सबसे कम अध्यापन में सबसे टीचिंग यानी सीखने में सबसे कम कौन प्रभावित होगा, तो ये है, क्योंकि आपका अध्यापक को ज्ञान भी होना चाहिए, कक्षा की गतिविधियाँ उसको कंट्रोल करने आना चाहिए और टीचर को क्या होना चाहिए, अनुभव भी होना चाहिए। तो सबसे कम जो प्रभावित करेगा वो थर्ड नंबर होगा और यही क्वेश्चन में पूछ भी रहा था। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सी मुक्त पाठ्य आधारित आकलन व्यवस्था की विशेषता है। तो ये देखिए मुख्य आधारित का मतलब ओपन टेक्स्ट बुक, एक बार ये एग्जाम में तो हम जब सी बी एस ई में हम टच में रहते थे तो 2014 में एक क्या हुआ था, आया था ओ, ओ, ओ टी बी करके, ओ टी बी ए है ना, ओपन टेक्स्ट बुक असेसमेंट। तो उसी के बारे में पूछ रहा है। तो कह रहा है कि इसमें विद्या-, विद्यार्थी गंभीर हो जाते हैं, कक्षा में उपस्थिति में सुधार होता है, या फिर विद्यार्थियों की परिचर्चा से संबंधित चिंता काम करता है, और नेक्स्ट वन है विद्यार्थियों को सोचने के लिए मजबूती, मजबूत करती है। तो इसका आंसर चार नंबर होगा। विद्यार्थी, ये जो सिस्टम था आपको बुक दे दिया जाता था और आपको फिर उस पर बेसिस सर्च करके आपको सोच के आंसर लिखना होता था, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा फोर नंबर होगा दोस्तों ओ टी बी ए का। नेक्स्ट वन है कि कमज़ोर वर्ग के विद्यार्थियों को प्यार करने वाला तथा ध्यान देने वाला अध्यापक कैसा होता है। तो वो जो होता है प्रतिभावान होता है, संवेही होता है, मानवीय होता है और महत्वाकांक्षी होता है। तो इसका आंसर जो होगा मानवीय दिया हुआ है, है ना। फोर्टी का रुकिए मैं एक बार देख लेता हूँ। तो फोर्टी का three, yes I am right, forty का जो होता है मानवीय होता है। नेक्स्ट वन है फोर्टी वन का कि यदि आपकी जानकारी में आता है कि एक विद्यार्थी नियमित रूप से कक्षा में देर से आता है, तो इसका आंसर हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि हम उसके पर्या-, कारण को जानने का कोशिश करेंगे। नेक्स्ट वन है एक अध्यापक, अध्यापक सॉरी सॉरी अध्यापन में अध्यापक की अभिरुचि बहुत हद तक किस बात पर निर्भर करती है? उच्च वेतन पे, अच्छे विद्यार्थी पे, सहयोग प्रबंधन पे, सेवा संतुष्टि पे। तो देखिए टीचर का एक ऐसा जॉब है कि जब तक जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं रहेगा तब तक आप टीचिंग का प्रोफेशन नहीं कर सकते हैं। तो इसका आंसर जो होगा चार नंबर होगा दोस्तों। नेक्स्ट वन नंबर है कि आपके घर के पास एक बहुस्तरीय विद्यालय है। चलिए मान लेते हैं हमारे घर के पास एक विद्यालय है। उस विद्यालय के प्रधानाध्यापक आपसे कुछ आ, मदद करने का निवेदन करते हैं, तब शैक्षणिक रूप से, ये बात पे ध्यान देना है, शैक्षणिक रूप से मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग रहेगा। तो शैक्षणिक रूप से हमको मदद करना है।
तो यहाँ पे दोस्ती देखिए कि हम लोगों को शैक्षणिक रूप से मदद करना है, ठीक है। तो शैक्षणिक रूप से कैसे हम उसको मदद करेंगे, तो विद्यालय सभा में असेंबली में उसको मदद करेंगे, क्लास लेने में मदद करेंगे, हाँ फील्ड में हम उसको मदद करेंगे, या फिर Cultural activities में मदद करेंगे। तो हमसे पूछ रहा था शैक्षणिक रूप से मदद करना है, तो हम उसको क्लास में मदद करेंगे तभी तो शैक्षणिक रूप से मदद कर पाएंगे उसको पढ़ाने में। तो इसका आंसर जो दोस्तों दिया हुआ है वो दो नंबर दिया हुआ है। नेक्स्ट वन है फोर्टी फिफ्थ, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। अरे forty three, forty four, forty four में आईसीटी से रिलेटेड क्वेश्चंस था दोस्तों, जो हम आपको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो वो चलिए छूट गया है, तो हम बता दिए आईसीटी से रिलेटेड था। तो ये फोर्टी फिफ्थ आज का लास्ट क्वेश्चन है कि कक्षा में अनुशासन है ना, यहाँ पे अनुशासन है, which of the best course of action maintain classroom discipline. हाँ, तो अनुशासन बनाने के लिए सबसे अच्छा क्रिया क्या है, तो अनुचित अनुचित व्यवहार के कारणों पे ध्यान देना, विद्यार्थियों की गरिमा पे ध्यान रखना और उनसे डांटना, प्रभावपूर्ण तरीके से पढ़ाना और प्रधानाध्यापक को सूचित करना। तो देखिए तीसरा में ही सारा नहीं था, जगह आप प्रभावपूर्ण तरीके से आप क्लास में पढ़ाइएगा तो बाकी सब अपने आप क्या हो जाएगा, मेंटेन हो जाएगा, बाकी सब अपने आप क्या हो जाएगा, मेंटेन हो जाएगा। तो इस तरह से इसका आंसर हमारा क्या था, थर्ड। और इस तरह से हमारा दोस्तों थर्टीन्थ लेक्चर क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। फिर आगे के लिए हम फोर्टीन फिफ्टीन इसी तरह से कुछ अच्छा क्वेश्चंस ला रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली हम ये सब में तो करने वाले थे, एन ओ यू का करे हुए थे, लेकिन उसको हम और आगे वाले लेक्चर में करेंगे। अभी हमको कुछ अच्छा क्वेश्चंस कलेक्शन मिल रहा है तो अभी हम वहाँ से आपको डिस्कस कर रहे हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए शुभ रात्रि। अगर आप दिन में देख रहे हैं तो आपके लिए good morning, have a nice day, okay bye.